हलो दोस्तो स्वागत है आपको अपने यूटूब चैनल NK with Classes में दोस्तो जीके का दस ऐसे कोशन को दिखने वाले हैं जो बहुत इंपोर्टेंट है दोस्तो तो चड़िये हम सुरू करते हैं पहला कोशन देखते हैं दोस्तो किश जनवर की संख्या भारत में सबसे अधिक है अपसर नमबर A है कुट्टा अपसर नमबर B है हाथी अपसर नमबर C है मचलिया और अपसर नमबर D है चिट्टी इसका राइट एंसर हो जाएगा अपसर नमबर C मचलिया चलिए दूसरा कोशन देखते हैं किस पक्षी को रात में एकदम दिखाई नहीं देता है अपसर नमबर A है चमगादर अपसर नमबर B है हंस अपसर नमबर C है मुर्गा और अपसर नमबर D है उल्लू आपका राइट एंसर हो जाएगा अपसर नमबर C यानि मुर्गा चलिए अगला कोश्चन देखते हैं अगला कोश्चन है भारत की सबसे चोड़ी नदी कौन सी है अपसान नमबर A हो जाएगा गंगा अपसान नमबर V हो जाएगा भरंपुत्र अपसान नमबर C हो जाएगा गुदावरी और अपसान नमबर D है सरसवत्ती इसका राइट एंसर हो जगा अपसर नमबर B यानि वरंपुत्र नदी चले अगला कोश्चन देखते हैं किस जीव को करोना वाइरस नहीं होता है अपसर नमबर A है बिली, अपसर नमबर B है चुहा और अपसर नमबर C है हाथी और फिर अपसर नमबर D है वक्री, इसका राइट एंसर हो जगा अपसर नमबर B यानि चुहा किस देश में मोबाइल दूर फिंकने का खेल खेला जाता है अपसर नमबर A है भारत अपसर नमबर B में है जर्मनी अपसर नमबर C में है सिंगाफूर और अपसर नमबर D में है फिनलेंड इसका राइट एंसर हो जएगा अपसर नमबर D यानि फिनलेंड चलिए अगला कोश्चन देखते हैं अगला कोशन है कौन सा फेंड सरवाधिक आउकसीजन देता है अपसन नमबर A में है नीम अपसन नमबर V में है केला अपसन नमबर C में है बरगद और अपसन नमबर D में है पीपल इसका राइट एंसर हो जागा अपसन नमबर D यानि पीपल चलिए अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है सौरमंडल में किस ग्रा को नीला ग्रा के नाम से जाना जाता है अपसन नमबर A में हैं प्रित्वी ग्रा अपसन नमबर B में हैं सनी ग्रा अपसन नमबर C में हैं मंगल ग्रा और अपसर नमबर D में है बुद्ध गरा इसका राइट एंसर होचेगा अपसर नमबर A प्रित्वी गरा अगला क्वेशन देखते हैं कौन सा फूल 36 साल में एक बार खिलता है अपसर नमबर A है गुलाब अपसर नमबर B में है कमल अपसर नमबर C में है नागपुस्प और अपसर नमबर D में है चैमिली इसका राइट एंसर होचेगा अपसर नमबर C यानि नागपुस्प अगला क्वेशन देखते हैं किस भारतिय वैंक की सबसे अधिक सखाय है अप्सन नमबर A में है भारतिय रिजर्ब वैंक अप्सन नमबर B में है भारतिय अश्टेट वैंक अप्सन नमबर C में है इुनियन वैंक और अप्सन नमबर D में है पंजाब नेशनल वैंक इसका राइट एंसर हो जागा दोस्तो जिस question का answer आपको यदि फाता हो तो comment में जरूर बताएगा दोस्तो चलिए अगरा देखते हैं कौन सी चीज गर्म करने पर जम जाती है अपसन नमबर A में है लोहा, अपसन नमबर B में है अंडा, अपसन नमबर C में है चांदी और अपसन नमबर D में है दुध इमली खाने से कौन सी बीमारी ठीक होती है, अपसन नमबर A में है कैंसर, अपसन नमबर B में है गठिया, अपसन नमबर C में है बुखार, और अपसन नमबर D में है हार्ट की बीमारी इसका राइट एंसर हो जगा, अपसन नमबर D यानि हार्ट की बीमारी तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो कमेंट में जरूर बताएगा और दोस्तो ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए दोस्तो जहें दोस्तो